देखिए वहाँ से जो पाइप आता है यहाँ पर आकर ज्वाइंट हो जाता है।
जी। अच्छा।
यहाँ ज्वाइंटिंग है दो पाइप का।
अच्छा।
इसको पाइप जे एक पाइप में पानी देना है, उधर एक पाइप को मोड़ना है।
अच्छा।
जहाँ जिस पाइप इधर मोड़ देंगे तो एक डायरेक्ट पानी इधर चला जाएगा।
हाँ। ठीक है।
इस पाइप को बंद करना है तो इस पाइप को पाइप उसमें डाल दिया जाएगा और पानी समझिए कि सीमित पानी, पानी का भी खर्च और समय का भी खर्च, बहुत बिजली का कम खर्च है, पानी का भी खर्च कम है।
अब यही ऐसे बंद। हाँ। बिजली का ही बचत होता है क्या? और अब सब पानी का भी खर्च कम है।
और मान लीजिए चारों तरफ भिंगाना पड़ता है, लेकिन केवल पौधे की खुराक की ही व्यवस्था किया जाता है।
हम्म। जी।
इस पानी से उसके खुराक हाँ, एक हेक्टेयर तक एक आदमी पर ये अवेलेबल है, एक हेक्टेयर तक करा सकते अधिक पानी में डुबाकर खेती करते हैं तो पहले किए हैं, अब थोड़ा थोड़ा पानी से करने में उनको संदेह पड़ता है कि भाई ये होगा नहीं होगा, इसलिए लोग नहीं कर पाते हैं।
है क्या? सकते हैं। एक हेक्टेयर तक करा। अच्छा। अच्छा।
लेकिन ये उससे अच्छा भी व्यवस्था है, इसलिए लोग नहीं कर पाते हैं, लेकिन ये उससे अच्छा भी व्यवस्था है।
अच्छा। अच्छा। अगर आपका नंबर हम दे देते हैं तो क्या आप अनु, अपना अनुभव शेयर करेंगे?
एकदम एकदम अनुभव शेयर करेंगे कि शेयर क्या करेंगे, उनको सब अच्छी तरह से समझा देंगे, बता देंगे या करा भी दे देंगे।
जी। जी। तो दोस्तों आज हम पहुंच गए हैं फिर एक बार बंगौर नारायणपुर, और यहाँ जो है हम आपको बताने वाले हैं कि वाटर का ड्रॉपिंग सिस्टम, जिसके अंदर की 10% आपको अमाउंट पे करना है, 90% गवर्नमेंट का सब्सिडी है, वो आप कैसे ले सकते हैं, इस प्रोजेक्ट का क्या फ़ायदा है। एक प्रगतिशील किसान हमारे साथ है जिनका नाम है राजेंद्र सिंह जी, उनसे मिलकर हम पूरा डिटेल आपको देते हैं। राजेंद्र सिंह जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
मैं ये आपसे पूछना चाहूँगा कि ये जो आपने सिस्टम लगाया हुआ है, इसके अंदर आपने कितना पैसा पे किया, क्या क्या बेनिफिट है, पूरा हमको डिटेल में इसका बारे में बताइए।
ये सर ब्लॉक से उद्यान विभाग से पास है, ये एग्रीकल्चर का ही माध्यम है, जो कि मैंने इस ड्रिप सिस्टम लगाने के पहले इसमें हमने एलपीसी एक एकड़ का इसमें भी लगाया गया था, और इसके बाद वो हम
जी। जी। एक बार और फिर पूछना चाहूँगा, एलपीसी क्या है?
लैंड पोजीशन जो कहा जाता है।
जी, मतलब आपके पास ज़मीन ये आपके नाम पे नहीं था, आपके पूर्वज यानी आपके पिताजी के नाम पे था, उसके लिए आपने एलपीसी बनवाया?
हाँ हाँ हाँ, अपने नाम से ज़मीन वो कर रहे हैं, इसके लिए एलपीसी बनाया जाता है।
जी जी। जी।
अब उस एलपीसी बनाने के बाद हमको परमिट मिला लगाने के लिए।
अच्छा। जी।
लगाने के लिए लगा तो उसमें परसेंटेज दस परसेंट पैसा जमा करना पड़ता था, तो हमको दस परसेंट में पूरा लागत खर्च पड़ा इसमें एक लाख साठ हज़ार रुपया, एक लाख तो कीमत पड़ा, तो जिसमें मैंने सोलह हज़ार रुपया उद्यान विभाग को जमा किया,
अच्छा। मतलब एक लाख साठ हज़ार तो टोटल कीमत था। जी। यानी कि उद्यान विभाग को आपने दस परसेंट यानी कि सोलह हज़ार जमा किया है।
दस जमा किए।
जी।
और इसके बाद तब वो प्लांटेशन मिस्त्री फिटर आया, सब अपना सेट किया।
अच्छा।
सेट करने के बाद ये चलाने की कोशिश किया। इसमें ये इधर बोरिंग है और इसी बोरिंग से चालू होता है, और इसी हाँ ये
अच्छा। अच्छा। अच्छा, तो गाइस आपको मैं दिखा दूं, देखिए यहाँ, यहाँ से बोरिंग सिस्टम है, यहाँ से चालू होता है, पूरा डिटेल में थोड़ा सा बताते जाइएगा।
हाँ यहाँ से चालू होता है और इसे पानी वो फिल्टर में जाता है, वो फिल्टराइज होता है, फिर फिल्टर से पानी उधर ऊपर आता है, मीटर बताता है कि कितना मीटर पर पानी चलना चाहिए।
जी। अच्छा। अच्छा।
इसके बाद ये फिल्टर भी है, इस फिल्टर से पानी फिर डायरेक्ट जाता है, या डायरेक्ट फिल्टर के बाद में वो चला जाता है अंदर ड्रॉप पाइप से प्लॉट में, और प्लॉट में जाने के बाद उधर पानी बूंदे बूंदे पानी सब्जियों में पड़ता है।
हम्म। जी। अच्छा। तो मैं आपको रोकना चाहूँगा यहाँ पे, मैं चाहूँगा कि आप हमारे व्यूअर्स को ये पूरा डिटेल में दिखाइए कि कैसे होगा।
हाँ
और गाइस आप भी वीडियो में बने रहिएगा, इस पूरे प्रोजेक्ट के बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे, इनका नंबर भी देंगे कि आप कैसे इस सब्सिडी का बेनिफिट ले सकते हैं, आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं।
लेकिन हाँ हाँ सुन आ, और एक सिस्टम ये है जो इसमें पौधा में यदि दवा और खाद का देना ज़रूरी होता है तो उसमें इस ड्रॉप ड्राम जो है इसमें उसको मिला दीजिए, और मिलाने के बाद ये स्वयं इसको आधा चालू कीजिएगा, हाफ, तो ये स्वयं अपने चलना शुरू कर देता है।
जी। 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 जी जी। अच्छा।
और इसमें दवा का जो है मेनी बराबर सब में सब पौधे पर दवा के सदुपयोग कर देता है, इसी के थ्रू चला जाता है, ना फर्टिलाइज़र नहीं छींटना नहीं पड़ता है, ना स्प्रे करना पड़ता है दवा का, इसी से स्प्रे अब सब हो जाता है।
जी। मतलब इसमें दवा भी इसी के थ्रू चला जाता है। अच्छा। अच्छा। तो आपको इससे फ़ायदा लग रहा है क्या?
फ़ायदा है।
अच्छा, गवर्नमेंट ने सब्सिडी यानी एक लाख साठ हज़ार का चीज़ आपको सोलह हज़ार में दिया है, तो ये कितना बेनिफिट हो सकता है और हमारे किसान को कैसे मिलेगा? लोगों को जानकारी का अभाव में लोग ले नहीं पाते हैं।
हाँ ये फ़ायदा देखिए, फ़ायदा ये है कि ऐसे सबसे तो पहले फ़ायदा है कि हमको बार बार बागवानी को कोड़ाई नहीं करना पड़ता है, इसलिए कि पानी उतना ही देता है जितना कि पौधा को खर्च या खुराकी मिल सके, उतना ही खुराकी लेकर पानी बंद कर दिया जाता है।
जी। अच्छा। जी।
बाकी ज़मीन में जब तक पानी नहीं मिलेगा तो घास या अदर पर्सन उपजाऊ नहीं होगा, इसलिए इस ज़रूरत ये फ़ायदेमंद चीज़ है।
जी। जी।
दूसरा है कि खाद जब हम छींटते हैं तो कहीं अधिक पड़ जाता है, कहीं कम पड़ जाता है, जरने की संभावना है।
तो इसके लिए मैं चाहूँगा कि ये तो ठीक हो गया, अब वहाँ चल के दिखाते हैं, इसका ग्राउंड रिपोर्ट पता करते हैं कि ग्राउंड में कैसे खोदना नहीं पड़ता है, ग्राउंड में कैसे इसको कोड़ना नहीं पड़ता है, कैसे इसका खाद भी इसके साथ जाता है, इसके कैसे इसके साथ सारा मटेरियल।
ठीक ठीक, हाँ हाँ
तो चलते हैं वहाँ पे, उस एरिया को हम दिखाते हैं। तो यहाँ थोड़ा बताते हुए चलते हैं।
ठीक है सर, चलो।
तो यहाँ से आपका ये चल रहा है पाइप।
यह यहाँ से पाइप अंडरग्राउंड है, अंदर अंदर से पाइप जाता है और अंदर अंदर पाइप वहाँ जाकर निकल जाता है।
अच्छा, यहाँ से अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड है। जी। अच्छा ठीक है, वहाँ जाके निकल जाएगा।
वहाँ हाँ, वहाँ से पूरा पाइप जो है चारों तरफ सप्लाई में डाला जाता है।
ठीक है। अच्छा, तो गाइस चलिए यहाँ से चलते हैं, जहाँ से सप्लाई है कैसे हम पहुँचेंगे वहाँ पे।
चलते हैं,
तो चलिए गाइस चलते हैं आगे।
देखिए वहाँ से जो पाइप आता है यहाँ पर आकर ज्वाइंट हो जाता है।
जी। अच्छा।
यहाँ ज्वाइंटिंग है दो पाइप का, इसको पाइप जे एक पाइप में पानी देना है, उधर एक पाइप को मोड़ना है।
अच्छा। अच्छा।
जहाँ जिस पाइप इधर मोड़ देंगे तो एक डायरेक्ट पानी इधर चला जाएगा।
हाँ। ठीक है।
इस पाइप को बंद करना है तो इस पाइप को ऐसे बंद कर देंगे, ये एक पाइप बंद हो जाएगा और एक पाइप चालू हो जाएगा।
अच्छा।
अब दोनों का कनेक्शन अलग अलग है।
अच्छा, और इसको ये दोनों अलग अलग कनेक्शन है। ये जो कनेक्शन है ये कहाँ जा रहा है पानी,
ये अगला पोर्शन में जा रहा है, ये भी वो अगला पोर्शन है, बीच में पड़ जाता है, हर दो पार्ट में चलता है ये।
और ये बीच में पड़ जाता है। जी। तो चलिए गाइस, ये तो हमने देख लिया यहाँ पे मोटर स्टार्टिंग का पोजीशन। आगे देखते हैं कि जो वाटर का ड्रॉपिंग सिस्टम है वो कैसा है। तो आइए चलते हैं आगे।
तो गाइस ये देखिए शायद ड्रॉपिंग सिस्टम यही है, यही है ना
यही ड्रॉपिंग सिस्टम है, जबकि इसमें पाइप लगाया जाता है। जब इधर सब्जी का खेती हो शुरू हो जाएगा तो इधर लगाना शुरू कर दिया जाएगा और उसमें पाइप डाल दिया जाएगा, उसके ऊपर ड्रॉप ये डिलीवरी इसका पाइप मिलता ही है इसमें, नहीं इससे चौड़ा होता है, थोड़ा छेदा रहता है, एक फीट पर एक छेदा रहता है वो, वो जो कि बूंद बूंद जैसा पानी वो उसमें देता है।
जी। इसमें कौन सा पाइप लगेगा, कौन सा पाइप? मतलब इतना ही पतला मिलेगा और उसके अंदर क्या छेद रहेगा? जी। अच्छा, तो चलिए गाइस आगे चलते हैं और देखते हैं इसको पूरा हम सिस्टम को।
हाँ, ये जो पाइप है ये इसमें हर एक एक फीट के बाद एक छेदा है।
हाँ।
इस
अच्छा, तो गाइस गाइस ये आपको दिखा दूं, बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा। देखिए ये छेद छेद है, बिल्कुल सुई बराबर का छेद है। ये देखिए ये छेद है।
हाँ, और इसी से ड्रॉपिंग ये शुद्ध आस्ते आस्ते पानी गिरता है एक एक बूंद करके, और गिरने के बाद यही पौधे इसी लाइन में तैयार होता है।
अच्छा। अच्छा।
और यही पाइप उसमें डाल दिया जाएगा और पानी समझिए कि सीमित पानी, पानी का भी खर्च और समय का भी खर्च, दोनों समय।
हाँ। अच्छा, जो दूसरा आप बोल रहे थे कि कोड़ाई नहीं करना पड़ता, खुदाई नहीं करना पड़ता।
नहीं तो जैसे मान लीजिए एक बार कोड़ दिया गया तो पानी की आवश्यकता तो पौधा के लिए मिल गया, अगल बगल का ज़मीन तो कुड़ाई में है ही है, तो अब फिर उसमें घास उत्पन्न होने की कोई संभावना नहीं है।
हाँ। जी। हाँ। नहीं है।
तो फिर जब पानी पड़ेगा तभी तो उत्पन्न होगा, लेकिन जब पानी ही नहीं पड़ेगा तो उत्पन्न कहाँ से होगा?
हाँ।
तो फिर दोबारा कुड़ाई नहीं करना पड़ता है उसमें, तो
अच्छा, नहीं पड़ता। अच्छा, एक चीज़ और पूछूंगा, जैसे एक हम देख रहे हैं कि लोग पंपिंग सेट से या बोरिंग से पानी देते हैं तो पूरा खेत में पानी हो जाता है और इसमें कम पानी जाता है, तो क्या फसल के ऊपर असर नहीं पड़ता है?
हाँ, तो देखिए जब कहीं भी देखिएगा कहीं ज़मीन ऐसा होता है कि पानी अधिक लग जाता है तो वहाँ फसल कमज़ोर हो जाता है।
जी।
पानी का दबाव किसी चीज़ का आवश्यकता के मुताबिक ही खुराकी देना चाहिए, अधिक खुराकी दे देने के बाद भी उसका समाप्त हो जाता है।
जी। अच्छा।
इसलिए इसमें पानी है जो सीमा के बराबर देता है, जितनी उसकी आवश्यकता है खुराकी का उतना ही मिलेगा।
अच्छा।
और उसे मिलवानी टोटल डाल देते हैं या बोरिंग का पाइप मिला देते हैं तो तो अपना एक डूबता चला जाएगा, खाल होगा, भाउच होगा, बराबर होगा, उसमें अधिक पानी हो जाएगा तो उस
अच्छा। नहीं, जैसे कि ये पारंपरिक खेती में ये चल रहा था सिस्टम, बहुत वर्षों से चल रहा था कि पूरा पानी से फुल कर दिया जाता था।
हम्म
अब ये कम पानी जा रहा है, सुई के नोक के बराबर है, तो ये भी उतना ही फायदा कर रहा है या उससे ज़्यादा?
बराबर, उससे उससे ज़्यादा फायदा करेगा, इसलिए कि इस आवश्यकता के भी मुताबिक इसको पानी मिलता है और आवश्यकता से फाजुल पानी उसमें दिया जाता है।
जी। अच्छा।
तो यदि आवश्यकता से किसी चीज कोई का अनुपात अधिक हो जाएगा तो उसकी कमजोरी हो जाएगी।
अच्छा। जी। जी, तो इस इसमें बिजली का ही बचत होता है क्या?
इसलिए यह सब बहुत बिजली का कम खर्च है, पानी का भी खर्च कम है, और मान लीजिए चारों तरफ भिंगाना पड़ता है, लेकिन केवल पौधे की खुराक की ही व्यवस्था किया जाता है, इस पानी से उसको खुराक मिल जाता है।
और अब सब पानी का भी खर्च कम है। हम्म। जी। तो ये ये जो है आपका कितना एरिया को कवर करता है ये?
ये एरिया है एक एकड़ का, एक एकड़ में ये कवर करता है सब।
जी। एक एकड़ में।
हाँ
तो आपको इतना ही सब्सिडी या एक एकड़ के लिए मिला क्या?
हाँ हाँ, यही मिला था, कारण कि इतना ही हमारा प्लॉट, इतना ही हम अलॉटे किए थे।
कारण?
हाँ।
अच्छा, अगर किसी के पास ज़्यादा ज़मीन हो तो ज़्यादा का अलर्ट करा सकते हैं क्या?
हाँ, तो एक हाँ हाँ, एक हेक्टेयर तक एक आदमी पर ये अवेलेबल है, एक हेक्टेयर तक करा सकते हैं।
एक हेक्टेयर तक करा सकते हैं।
हाँ,
और तो ये तो काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है और लोग लोगों को इससे इन्वॉल्व होना चाहिए।
बहुत
लेकिन एक बात बताइए, बहुत कम लोग ही इसे मतलब ले पा रहे हैं, तो ये क्या कारण है?
इस कारण ये है कि सभी लोग जानते नहीं, करते नहीं है, इसलिए जानकारी नहीं देख पाते हैं, इसलिए ये लोग नहीं करते हैं।
जी।
उनको संतोष नहीं है कि अधिक पानी में डुबा कर खेती करते हैं तो पहले किए हैं, अब थोड़ा थोड़ा पानी से करने में उनको संदेह पड़ता है कि भाई ये होगा नहीं होगा, इसलिए लोग नहीं कर पाते हैं।
अच्छा। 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 अच्छा।
लेकिन ये उससे अच्छा भी व्यवस्था है।
अगर आपका नंबर हम दे देते हैं तो क्या आप अनु, अपना अनुभव शेयर करेंगे?
एकदम एकदम अनुभव शेयर करेंगे कि शेयर क्या करेंगे, उनको सब अच्छी तरह से समझा देंगे, बता देंगे या करा भी दे देंगे।
जी। जी। तो ये मतलब ये पूरे बिहार के लिए लागू होगा ये नियम तो?
और करने हाँ ठीक है, करा सकते हैं।
तो गाइस इस वीडियो में राजेंद्र सिंह जी काफ़ी आपको देखिए फेमिलियर हैं, काफ़ी मदद करने के लिए तैयार हैं और हम भी यही चाहते हैं कि आप किसानी, अगर आपके पास कोई रोजगार नहीं है और अगर आप कहीं हर तरह से परेशान हैं, लेकिन हर आदमी के पास थोड़ा बहुत ज़मीन है, आप थोड़े ज़मीन से भी स्टार्ट कर सकते हैं। गवर्नमेंट की सब्सिडी है, आपके लिए एक अनुभवी किसान है, सब कुछ हम आपके पास उपलब्ध कराने की कोशिश कर रहे हैं। तो जुड़िए इन खेती के प्रोजेक्ट से, किसानों से जुड़िए। आपके पास अगर ज़मीन है, थोड़ा ज़मीन है, उसमें भी आप काम करके आगे बढ़ सकते हैं। कुछ नहीं मिल रहा है तो कम से कम इसको भी स्टार्ट करके अच्छा बेनिफिट कमा सकते हैं। आप सबके लिए एक अनुभव है, एक अनुभव हमने आपको शेयर कराया है और इनके साथ जुड़ने के लिए, इनसे बात करने के लिए इनके दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर इनका डिस्क्रिप्शन में भी होगा। तो गाइस उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है और देख रहे हैं इसको फेसबुक पे तो करिएगा हमारे फेसबुक पेज को फॉलो, और देख रहे हैं हमारे चैनल को यूट्यूब पे तो कीजिएगा सब्सक्राइब। गाइस मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।